Good morning all of you. उम्मीद करते हैं कि आप लोग सभी बहुत अच्छे होंगे। आज का जो वीडियो है वो है प्रेजेंटेशन को कैसे बनाते हैं। कुछ दिन पहले मुझे किसी ने रिक्वेस्ट किया कि आप प्रेजेंटेशन पर एक वीडियो बनाइए, तो मैंने सोचा क्यों ना एक प्रेजेंटेशन पर वीडियो बनाया जाए। इसके बाद मैं फिर से जैसे मैं step by step computer upload कर रहा हूं उसी तरह अपलोड करूंगा, लेकिन आज का जो वीडियो है वो प्रेजेंटेशन के ऊपर है। तो चलते हैं और देखते हैं किस प्रकार से हम लोग कोई प्रेजेंटेशन बना सकते हैं और उसका लेआउट चेंज कर सकते हैं, उसमें किस प्रकार से हम एनिमेशन दे सकते हैं। इन सारे प्रक्रियाओं को आज हम लोग सीखेंगे। तो बिना टाइम को वेस्ट किए हम लोग सीधे कंप्यूटर स्क्रीन पर चलते हैं और देख लेते हैं कि प्रेजेंटेशन को कैसे बनाया जाता है। तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पर है कि how to create a presentation and change the layout of any presentation. So let's go. आ गए हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पर। तो आज का जो वीडियो है वो प्रेजेंटेशन कैसे बनाते हैं powerpoint में, आज हम लोग इसी को देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग powerpoint को ओपन कर लेते हैं। तो powerpoint को कैसे ओपन करते हैं, हम लोग स्टार्ट विंडो में जाएंगे, क्लिक करेंगे, then यहाँ पर हम लोग टाइप कर देंगे। क्या टाइप करेंगे? Power PNT, power PNT without space, without space, आपको स्पेस नहीं देना है, पावर PNT लिखना है। देखिए जैसे मैंने पावर PNT लिखा, यहाँ पर ऑलरेडी powerpoint शो हो रहा है। अब हमको यहाँ से क्लिक कर देना है। जैसे मैं यहाँ क्लिक करूँगा आपके सामने ये प्रेजेंटेशन ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, हमको सबसे पहले यहाँ ब्लैंक प्रेजेंटेशन दे रहा है, यहाँ पर बता रहा है क्लिक टू ऐड टाइटल। हम यहाँ पर कुछ भी टाइटल को टाइप कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको एक टाइटल टाइप करके दिखा रहा हूँ। सबसे पहले मुझे यहाँ कुछ लिखना है तो मैं लिख रहा हूँ, मैं अपना सेंटर का ही नाम लिखूंगा, Ma Saraswati computer centre.
ठीक है, ये मेरा टाइटल हो गया। इस टाइटल को मैं कलर भी कर सकता हूँ, कुछ भी कर सकता हूँ। अभी देखिए ब्लैंक लग रहा है, देखने में अच्छा नहीं लग रहा है, इसको मैं डिज़ाइन दे सकता हूँ। यहाँ पर है click to add subtitle. Subtitle में मैं कुछ एड्रेस दे सकता हूँ, जैसे या तो मैं ये क्या चीज़ के लिए है, लर्निंग सेंटर है तो मैं एजुकेशन सेंटर लिख देता हूँ, एजुकेशन सेंटर, एजुकेशन सेंटर, ये हो गया ये टाइटल और then ये सबटाइटल। अब हमको इसको कलर करना है, तो कलर करने के लिए हम लोग डिज़ाइन टेम्पलेट का यूज़ कर सकते हैं। तो डिज़ाइन टेम्पलेट आपको कहाँ मिलेगा, यहाँ मिलेगा। इसका नाम है डिज़ाइन, आपको देखने मिल रहा है, देखिए इसका नाम है डिज़ाइन। तो डिज़ाइन में हम क्लिक करेंगे। डिज़ाइन में क्लिक करते ही आपके सामने बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन आ जाएंगे। तो आपको यहाँ से चूज़ कर लेना है कि आपको कौन सा डिज़ाइन चाहिए। देखिए जैसे मैं यहाँ ले जा रहा हूँ तो इसका डिज़ाइन दे रहा है, यहाँ ले जा रहा हूँ तो इसका डिज़ाइन दे रहा है, यहाँ ले जा रहा हूँ तो इसका डिज़ाइन दे रहा है। तो आपको चूज़ कर लेना है कि आपको कौन सा डिज़ाइन रखना है। सपोज that मुझे ये डिज़ाइन रखना है, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ, क्लिक कर दिए तो एक स्लाइड मेरा तैयार हो गया। इस तरह से मैं और भी बहुत सारे स्लाइड बना सकता हूँ। सपोज that मुझे और एक स्लाइड बनाना है, तो मैं क्या करूँगा, होम में क्लिक करूँगा। सबसे पहले आपको नया स्लाइड बनाने के लिए होम में क्लिक करना है। Then हमको यहाँ पर न्यू स्लाइड लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको डाउन एरो मिल रहा है, इस जगह पर क्लिक करना है। अब आपको डिफरेंट डिफरेंट स्लाइड यहाँ शो हो रहा है। तो सपोज that आपको लेना है कुछ टाइटल, हमको लिखना है, तो टाइटल के लिए या हमको कुछ ब्लैंक प्रेजेंटेशन चाहिए तो ब्लैंक भी ले सकते हैं। तो चलिए हम एक ब्लैंक ले लेते हैं। देखिए यहाँ पर मेरा ब्लैंक आ गया पूरा। अब यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, इस ब्लैंक जगह में हम कुछ फोटोज डाल सकते हैं। अब हम फोटो कैसे डालेंगे वो भी देख लेते हैं। देखिए फोटो डालने के लिए हमको जाना पड़ेगा इंसर्ट मेनू में। देखिए इंसर्ट मेनू में मैंने क्लिक किया, यहाँ पर आपको मिलेगा फोटोज। अगर आपके गैलरी में कुछ फोटो सेव है तो आप वहां से ले सकते हैं, अगर नहीं है तो क्लिप आर्ट में आपको जो फोटो सजेस्ट किया जाएगा आप वहां से भी फोटो ले सकते हैं। सपोज that मैं यहाँ से एक कंप्यूटर टाइप करता हूँ और देखता हूँ कि कंप्यूटर के रिलेटेड कोई फोटोज है कि नहीं। तो जैसे गो किए, देखिए कंप्यूटर से रिलेटेड फोटो है यहाँ पर, मैं इसको ले लेता हूँ। जैसे ये एक ले लेता हूँ और इसको मैं बड़ा कर देता हूँ। इस तरह से स्क्रॉल करके हम इसको बड़ा भी कर सकते हैं। तो ये दूसरा स्लाइड मेरा बन गया। इसको आप इधर से भी बड़ा कर सकते हैं, इधर से भी बड़ा कर सकते हैं। इस तरह से मैंने दूसरा स्लाइड बना लिया। अब then हमको क्या करना है, एक और स्लाइड हमको बनाना है, तो इन फिर से हम लोग न्यू स्लाइड में जाएंगे और then यहाँ से हम लोग कुछ टाइटल लिखने के लिए हम लोग एक प्लेस ले लेंगे। सपोज that मैं ब्लैंक ले लेता हूँ क्योंकि मुझे कुछ लिखना है, कंटेंट्स लिखना है। तो मैं यहाँ पर कंटेंट्स के लिए क्या करता हूँ, इंसर्ट में चल जाता हूँ और यहाँ से मैं शेप्स को ले लेता हूँ। चलिए मैं शेप्स में रेक्टेंगल को चूज कर लेता हूँ और यहाँ से मैं एक ठो बॉर्डर बना देता हूँ। और इसमें मैं क्या करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ और राइट क्लिक करने के बाद मुझे यहाँ पर एडिट टेक्स्ट कर देना है। जैसे मैं एडिट टेक्स्ट करूँगा यहाँ पर राइटिंग मोड में आ जाएगा। अब मैं यहाँ पर कुछ लिख सकता हूँ। सपोज that मुझे यहाँ पर लिखना है डिटेल्स में कि कंप्यूटर में, Ma Saraswati कंप्यूटर में क्या क्या सिखाया जा रहा है, तो या तो बेसिक कंप्यूटर में क्या क्या सिखाया जा रहा है। तो सपोज that basic computer में टाइप कर देता हूँ, बेसिक कंप्यूटर। बेसिक कंप्यूटर मैंने टाइप कर दिया। अब इसका साइज अगर बड़ा करना है तो आपको होम में जाना पड़ेगा। होम में जाकर मैं यहाँ से साइज के जगह पर क्लिक कर सकता हूँ और यहाँ पर हम जो मन में आया वो साइज मैं दे सकता हूँ, जैसे मुझे सूटेबल हो। 35 साइज मैं दे सकता हूँ। देखिए ये सिलेक्टेड नहीं है इसलिए नहीं हुआ, इसको सिलेक्ट करना होगा। पहले मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, then इसमें हम साइज लगा देता हूँ 35। देखिए ये बड़ा हो गया। आप अगर चाहे तो इसमें कलर भी बदल सकते हैं। देखिए यहाँ कलर है, फॉन्ट एरिया है, फॉन्ट कलर है। फॉन्ट कलर से हम कोई भी कलर हम ले सकते हैं। सपोज that मैं यहाँ पर येलो ले लेता हूँ, तो ये येलो कलर में हो गया। अब मैं इसका अगर फॉन्ट स्टाइल को मैं चेंज करना चाहता हूँ तो फॉन्ट स्टाइल ये है, यहाँ से हम फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। देखिए सब में स्टाइल चेंज हो रहा है। मान लीजिए मैं ये रखना चाहता हूँ तो मैं इसको क्लिक कर दिया तो ये आ गया। तो इस तरह से मैं अपना कुछ भी चेंज कर सकता हूँ और फॉन्ट कलर भी चेंज कर सकता हूँ, फॉन्ट स्टाइल भी चेंज कर सकता हूँ। ठीक है, नेक्स्ट हमको इसके अंदर में हमको कुछ लिखना है तो फिर से मैं इंसर्ट में चल जाऊँगा और शेप्स में जाके यहाँ से मैं फिर से रेक्टेंगुलर शेप को लेकर मैं यहाँ पर कुछ एक फिगर बना दूंगा। जैसे कि मैंने एक तो फिगर बना दिया और यहाँ पर भी राइट क्लिक करके एडिट टेक्स्ट कर देंगे। जैसे एडिट टेक्स्ट करेंगे ये राइटिंग मोड में आ जाएगा और राइटिंग मोड में आने के बाद मुझे इसको क्या करना है, देखिए ये बीच में राइटिंग लिखना शुरू कर रहा है, लेकिन हमको बीच में नहीं, हमको टॉप में चाहिए। तो मैं यहाँ पर अलाइन टेक्स्ट में क्लिक करूंगा और यहाँ से मैं टॉप को ले लूंगा। जैसे मैं टॉप को ले लूंगा तो मेरा कर्सर ऊपर की ओर शो करेगा। अब बोल रहा है टेक्स्ट डायरेक्शन। टेक्स्ट डायरेक्शन क्या होना चाहिए, लेफ्ट अलाइनमेंट राइट अलाइनमेंट में क्या होना चाहिए। तो मैं यहाँ से लेफ्ट अलाइनमेंट को सिलेक्ट कर लूंगा तो मेरा कर्सर लेफ्ट के अंदर चला जाएगा। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया सब एडजस्ट, अब मुझे खाली लिखना है। Then यहाँ पर बोल्ड, इटालिक, अंडरलाइन वो आप कर सकते हैं अपने इच्छा के अनुसार। अब मैं जैसे कि यहाँ पर टाइप करूँगा तो मैं यहाँ पर टाइप करना शुरू करता हूँ। अच्छा, नंबरिंग के लिए हम बुलेट एंड नंबरिंग का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर बुलेट एंड नंबरिंग देख रहे हैं, 1 2 3 करके दिखा रहा है, मैं बड़ा करके दिखा रहा हूँ। देखिए आप चाहे तो रोमन नंबर में भी लिख सकते हैं, आप चाहते चाहते हैं तो अल्फ़ाबेटिकल नंबर में लिख सकते हैं। तो जैसे आपको इच्छा है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर 1 2 3 न्यूमेरिक नंबर का यूज़ करूँगा। यहाँ पर 1 नंबर ले लिए, देखिए ऑटोमेटिक 1 नंबर आ गया। यहाँ से कलर भी चूज़ कर सकते हैं। अगर मुझे ये कलर पसंद नहीं है तो मैं दूसरा कलर भी ले सकता हूँ। तो सपोज that यहाँ पर मुझे कोई दूसरा कलर, यहाँ पर रेड कलर ले लिए, तो रेड कलर में शो नहीं हो रहा है अच्छा से, तो मैं यहाँ पर येलो ले लेता हूँ। तो येलो में थोड़ा सा डीप नहीं आ रहा है, तो देखता हूँ मैं कौन सा कलर ले सकता हूँ। तो शुरुआत में मैं येलो ही ले लेता हूँ, देख लेता हूँ। तो सबसे पहला जो मेरा है यहाँ पर फंडामेंटल, सबसे पहले हम लोग जो सीखेंगे वह है फंडामेंटल। नंबर 2 में देखिए ऑटोमेटिक नंबर 2 आ गया। नंबर 2 में हम लोग सीखेंगे विंडो या MS DOS operating system. MS DOS, sorry यहाँ पर ऑटो करेक्ट किया हुआ था जिस कारण से लिखने से वो आ गया MS DOS, MS DOS। Number 3 में हम लोग सीखेंगे विंडो। नंबर 4 में ऑफिस पैकेज, ऑफिस पैकेज। अब ऑफिस पैकेज में क्या क्या आएगा उसका विवरण मुझे लिखना है, तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और 5 नंबर को यहाँ पर इरेज कर देता हूँ। और हम यहाँ पर चले आते हैं टैब प्रेस करके, और यहाँ पर मैं थोड़ा सा इंटर दबाऊंगा और then फिर टैब प्रेस करके थोड़ा सा यहाँ जाके मैं यहाँ पर नंबर ए देकर मैं इसको ब्रैकेट में कर सकता हूँ और यहाँ पर लिख सकता हूँ ऑफिस पैकेज में आपको क्या सिखाया जाएगा, MS Word, MS, देखिए ये आता है, इसके कंट्रोल जेड करके आप इसको हटा सकते हैं, MS Word. फिर बी नंबर में मैं चला आता हूँ और यहाँ पर इसको ब्रैकेट बंद करता हूँ और नेक्स्ट लिखता हूँ MS Excel, MS Excel। Next मैं सी नंबर देता हूं और यहां पर मैं कंट्रोल जेड कर देता हूं, MS PowerPoint, MS PowerPoint। Number D में MS Access। ये सारे चीज हम लोग सीखेंगे। और नंबर ई में इंटरनेट, इंटरनेट, ये सारी चीज हम लोग सीखेंगे। इसका साइज को हम लोग बड़ा कर लेते हैं थोड़ा सा, बहुत ही छोटा आ रहा है, इसको हम लोग रख देते हैं 35।
बहुत बड़ा हो गया, इसको थोड़ा सा हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं। देखिए 30 में ये ठीक आ रहा है, इसमें कलर भी ठीक है। देखिए आप चाहे तो इसमें दूसरा कलर भी यूज़ कर सकते हैं आपके इच्छा के अनुसार। देखिए ये भी कलर ले सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे आप उसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, अब आपको अगर लगता है कि इसका बैकग्राउंड आपको चेंज करना है तो आप फॉर्मेट शेप में जा सकते हैं और जाकर आप यहाँ से कोई भी कलर चूज कर सकते हैं। सपोज that यहाँ से मैं इस कलर को ले लूँगा, तो देखिए मैं ये कलर ले लिया तो इसमें आ गया है। तो इस तरह से मैंने स्लाइड तैयार कर दिया। ये मैंने 3 गो स्लाइड तैयार कर दिया। ठीक है, तो इसको मैं अब चाहता हूं कि इसको एनिमेशन भी कर दूं। अब इसको मैं देख भी सकता हूं। देखिए देखने के लिए तीनों बटन यहां पर मौजूद है। इसका नाम है नॉर्मल, जैसे जो आप पोजीशन में है, ये जो पोजीशन है ये नॉर्मल पोजीशन है। नेक्स्ट है स्लाइड सॉर्टर व्यू। इससे आप क्या कर सकते हैं, छोटा छोटा कितना स्लाइड बनाए हैं आप देख सकते हैं। देखिए मैंने 1 2 3 स्लाइड बनाए हैं तो वो मुझे एक ही बार में नजर आ रहा है। और स्लाइड शो में क्या होता है कि आप बड़ा करके देख सकते हैं। देखिए ये मेरा एक स्लाइड बन गया, फिर मैं क्लिक करूंगा दूसरा स्लाइड, फिर मैं क्लिक करूंगा तीसरा स्लाइड। इस तरह से मैं और भी चाहूंगा तो बना सकता हूं। ठीक है, नेक्स्ट जो करना है आपको इसमें एनिमेशन लगाना है। अब एनिमेशन कैसे लगाते हैं, चलिए फिर से हम लोग नॉर्मल में चले आते हैं। अब इसमें एनिमेशन लगाने के लिए एनिमेशन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से देखिए हम लोग कुछ भी ले लेंगे। देखिए यहाँ पर जैसे हम क्लिक कर रहे हैं देखिए उस तरह का हो गया। अब डायमंड शेप लेंगे तो ये डायमंड टाइप का आएगा। अब यहाँ पर हम इसको फर्स्ट किया हुआ है तो इसको मैं स्लो कर देता हूँ, बहुत धीरे आएगा। यहाँ पर मैं ऑन माउस क्लिक किया हुआ हूँ तो यहाँ पर ऑन माउस क्लिक को हटा के ऑटोमेटिकली कर देना है और इसको अप्लाई टू ऑल कर देंगे। देखिए अब क्या होगा, इसको जब भी हम स्लाइड शो में क्लिक करेंगे ये देखिए ऑटोमेटिकली आ रहा है, मतलब हमको क्लिक नहीं करना पड़ रहा है। पहले हमको क्लिक करना पड़ रहा था क्योंकि ऑन माउस क्लिक में क्लिक किया हुआ था। अभी मैं ऑटोमेटिकली में क्लिक कर दिया हूं तो इसलिए मुझे देखिए ये ऑटोमेटिकली आ रहा है। देखिए ऑटोमेटिक बंद हो गया। अगर आप चाहते हैं कि आपका ये बंद ना हो, कंटिन्यू चलते रहे, तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसको स्लाइड शो में जाके इसमें सेटअप शो कर सकते हैं। देखिए सेटअप शो का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं और इसको लूप कंटिन्यूअसली अनटिल एस्केप, इसका मतलब होता है इसमें आपको एक सेटिंग कर देना है। इसका मतलब ये होता है कि ये चलते रहेगा तब तक जब तक कि आप इसको एस्केप दबा के बंद नहीं करेंगे। तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया और इसको ओके कर दिया। अब जैसे ओके कर दिया, अब देखिए क्या होता है कि ये चलते रहेगा जब तक मैं बंद नहीं करूं। देखिए फिर से आ गया। इस तरह से हम लोग कोई भी प्रेजेंटेशन को बना सकते हैं, बहुत ही अच्छे से बना सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, कैसे लगा मेरा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा है तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिए, ताकि मैं आगे के वीडियो बनाने में मुझे प्रेरणा मिले। मैं इसी तरह का वीडियो और भी लेकर आऊँगा आप लोगों के लिए। तो आज के लिए क्लास इतना ही, नेक्स्ट क्लास में फिर से मिलते हैं।